इस दौरान किर्बी काफ़ी ज़्यादा परेशान थी क्योंकि बैटरी ख़त्म होने के बाद वो मैक्स से भी बात नहीं कर पाएँगी। लेकिन मैक्स उसे अभी इस बारे में सोचने के लिए मना करता है। फिर कुछ दूर आगे जाने के बाद किर्बी को वही पुलिस ऑफिसर की गाड़ी दिखाई देती है जो उसे रास्ते में मिला था। लेकिन गाड़ी के पास जाने पर उसे गाड़ी में कोई भी दिखाई नहीं देता और गाड़ी भी पंचर थी, इसलिए किर्बी उस गाड़ी में जाकर रेडियो से हेल्प मांगने की कोशिश करती है, लेकिन उसे कोई भी जवाब नहीं मिलता, इसलिए वो अपनी गाड़ी में वापस आ जाती है। तभी उसके पास विंसेंट गलती से वीडियो कॉल कर देता है और क्योंकि उसे इस बारे में जानकारी नहीं होती, इसलिए वो इस दौरान किसी दूसरी लड़की के साथ था। ये सब देख कर किर्बी को बहुत ज़्यादा दुख होता है। तभी किर्बी की देखते ही देखते विंसेंट और उस लड़की के ऊपर ज़ॉम्बी आकर अटैक कर देते हैं और उन्हें मार देते हैं। नेक्स्ट सीन में एक बूढ़ा आदमी किर्बी के पास पहुंचता है, जिसने कई सारे ज़ॉम्बीज को अपना पेट बना के रखा था। इस दौरान वो आदमी किर्बी की हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है और उसे बताता है कि मेरा घर यहाँ से कुछ ही दूर है, जहाँ तुम्हें खाना मिल सकता है। हालांकि किर्बी उससे कहती है कि मेरे पास इन सब के बदले तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है। इस पर वो आदमी उसे कहता है कि मैं चाहता हूँ कि सभी सर्वाइवर एक जगह पर रहें ताकि हम सब मिलकर उन ज़ॉम्बी पर अटैक करके उन्हें मार दे। इसके बाद वो बूढ़ा आदमी अपने पेट ज़ॉम्बी से किर्बी की गाड़ी को खिंचवाता हुआ अपने घर तक ले आता है, जहाँ पर किर्बी खाना खाती है और शावर लेने के बाद उस बूढ़े आदमी के पास पहुंचती है। वो देखती है कि अपने पेट ज़ॉम्बी को खाना खिला रहा है। इस बात से वो काफी ज्यादा हैरान होती है और उस बूढ़े आदमी से पूछती है कि क्या तुम्हें लगता है कि इन ज़ॉम्बी के अंदर कोई फीलिंग होगी। अब इस बात को प्रूव करने के लिए वो बूढ़ा आदमी एक ज़ॉम्बी पर लगातार अटैक करके उसे बहुत बुरी तरह से मार देता है। पर इस दौरान वो बूढ़ा आदमी काफ़ी ज़्यादा दुखी दिख रहा था, इसलिए किर्बी उसे अपने साथ शहर चलने के लिए कहती है, लेकिन वो इस चीज़ से साफ मना कर देता है और कहता है कि मुझे यहाँ से कहीं नहीं जाना, इसीलिए तुम्हें जो भी चाहिए मेरे घर से लेकर जा सकती हो। इसके बाद किर्बी खाने का सामान लेकर अपनी गाड़ी से वहाँ से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, इसलिए वो आगे पैदल ही बढ़ने की कोशिश करती है। तभी वो बूढ़ा आदमी भी खुद को गन से शूट करके सुसाइड कर लेता है। नेक्स्ट सीन में जब किर्बी आगे बढ़ती है तो उसे आगे डी मिलती है, जो कि पूरी तरह से ज़ॉम्बी में बदल चुकी थी। अब क्योंकि वो किर्बी पर अटैक कर रही थी, इसलिए किर्बी उस पर पत्थर से अटैक करके उसे बहुत बुरी तरह मार देती है। इसके बाद वो डी की वैन में पहुंचती है और मैक्स को कॉल करके बताती है कि मैं तुम्हें लेने आ रही हूँ, इसीलिए तुम तैयार हो जाओ। तभी वैन में छुपी हुई डी की बेटी किर्बी पर अटैक करके उसे काट देती है। इसके बाद किर्बी उसे मार देती है और अपने इन्फेक्शन को फैलने से बचाने के लिए अपने घाव को जला देती है। फिर वो वैन की हेल्प से टाउन के एक मॉल में पहुंचती है। वहां पर वो खुद का बैंडेज करती है और गन शॉप में पहुंचकर ज़ॉम्बीज़ का सामना करने के लिए कुछ गन उठा लेती है। इसके बाद उसे गन चलने की आवाज़ सुनाई देती है और बाहर जाकर वो देखती है तो ज़ॉम्बी टीम का लीडर गन से ज़ॉम्बी को शूट करके मार रहा था। हालांकि वो इस बात से काफ़ी हैरान होती है कि लीडर घायल होने के बाद भी बच गया था। उसी समय लीडर का ध्यान भटकने की वजह से उसे एक ज़ॉम्बी काट लेता है। इसके बाद वो किर्बी से खुद को शूट करने के लिए कहता है, लेकिन किर्बी उसे जान से न मारकर उसके पैर पर शूट करके वहां से चली जाती है ताकि ज़ॉम्बीज़ उसे नोच नोच कर खा सके। फिर किर्बी ज़ॉम्बीज़ का सामना करते हुए आगे बढ़ती है और एक गैस स्टेशन में पहुँचती है जो कि पूरी तरह से खाली होता है। गैस स्टेशन के वर्कर्स दिखाई देती है जो कि पूरी तरह ज़ॉम्बी में बदल चुके थे, इसलिए किर्बी उन्हें गन से शूट करके मार देती है। अब क्योंकि वो पूरी तरह से ज़ॉम्बी से सामना करने के लिए तैयार हो चुकी थी, इसलिए वो मैक्स के ऑफिस में जाती है उसे बचाने के लिए, जहाँ पर उसे एक हेरबी नाम की लेडी मिलती है, जहाँ पर वो उसे बताती है कि बिल्डिंग की छत पर और भी कई सारे सर्वाइवर हैं, जिनमें से एक मैक्स भी होता है। हालांकि इस दौरान बाकी सभी लोग मैक्स से भी चलने के लिए कहते हैं, लेकिन वो इस चीज़ के लिए मना करता है और कहता है कि हम यहाँ से कहीं नहीं जा सकते। तभी वहाँ पर किर्बी पहुँच जाती है, जिसे देखकर मैक्स बहुत ज़्यादा खुश होता है। तभी ज़ॉम्बीज़ भी उनकी तरफ बढ़ने लगते हैं, इसलिए किर्बी उन ज़ॉम्बीज़ का सामना करने के लिए सभी लोगों को अपने साथ लाई हुई गन दे देती है, जिससे कि वो सभी लोग ज़ॉम्बीज़ का सामना कर सके और ज़ॉम्बी को जल्दी ख़त्म कर दे। फिर वो लोग ज़ॉम्बीज़ का बहुत ही बहादुरी से सामना करते हैं, लेकिन उनकी संख्या बढ़ती ही जा रही थी, इसीलिए वो सभी एक एक करके बिल्डिंग से नीचे कूद जाते हैं। हालांकि जब मैक्स कूदने वाला होता है तब उसे एक ज़ॉम्बी काट लेता है, जिस कारण से वो धीरे धीरे ज़ॉम्बी में बदलने लगता है। ये सब देखकर किर्बी बहुत ज़्यादा दुखी होती है और वहाँ मौजूद सभी लोगों को कहती है कि हम इसके घाव को जलाकर इसे बचा सकते हैं, लेकिन वो सब कहते हैं कि अब इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं है। उन दोनों को छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। ये देखकर मैक्स किर्बी को भी वहाँ से जाने के लिए कहता है और उसे समझाता है कि ये कोई अंत नहीं है, इसलिए तुम्हें आगे बढ़ते रहना होगा। अब क्योंकि किर्बी समझ चुकी थी कि मैक्स का बचना अब नामुमकिन है, इसीलिए वो उसे गन से शूट करके मार देती है। इसके बाद वो रास्ते में आने वाले सभी ज़ॉम्बीज़ को बहुत बेरहमी से मारती है। फिर उसे एक छोटा सा डॉग मिलता है, जिसे देखकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और अपने साथ उसे लेकर वहाँ से निकल जाती है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन ज़रा भी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस चैनल को ग्रोथ करने के लिए आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आपसे मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए love you, take care, bye bye.